हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करूंगी LLB entrance examination 2022 के पेपर को। तो फ्रेंड्स 2022 के पेपर में प्रीवियस ईयर के काफ़ी सारे क्वेश्चन रिपीट हुए हैं। मेरे बहुत सारे व्यूअर्स के कमेंट भी आए हुए हैं कि क्वेश्चन बहुत ज़्यादा रिपीट हुए थे तो उनको बहुत ज़्यादा हेल्प मिली। किस टाइप के क्वेश्चन इस बार पूछे गए थे वो हम इस वीडियो में आगे जानेंगे। इसके लिए आप वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी जानते ही होंगे, पेपर इंग्लिश और हिंदी दोनों ही मीडियम में आता है। तो मैं आप सभी के साथ हिंदी में क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर रही हूँ। आप लोग इंग्लिश में भी कर सकते हैं, हिंदी में चाहें तो हिंदी में भी सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन है, टीकाकरण हमें डैश जैसी बीमारियों से बचाता है। देखिए, वैक्सीनेशन हमें किस टाइप की बीमारियों से बचाता है पूछ रहा है। Beri beri, chikungunya, polio, scurvy. तो इसका राइट आंसर है पोलियो। ठीक है, पोलियो जैसी बीमारी जो है टीकाकरण से हमें बचाती है। अगला क्वेश्चन है, भारत में विधि दिवस। देखिए, आपसे पूछा जा रहा है इंडिया में लॉ डे कब सेलिब्रेट किया जाता है, तो इसका राइट आंसर है 26 नवंबर को लॉ डे सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इको मार्क ऐसे भारतीय उत्पाद को दिया जाता है जो, देखिए इको मार्क पूछ रहा है कौन से उत्पादों को दिया जाता है जो क्या हो, पर्यावरण के अनुकूल हो। ठीक है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, कंप्यूटर के अंदर पाई जाने वाली भंडारण युक्ति, यानी कि आपसे पूछ रहा है स्टोरेज डिवाइस कंप्यूटर में कौन सी होती है, तो इसका राइट आंसर है option D hard disk. Question number five है, सहारा रेगिस्तान किस महाद्वीप में स्थित है। आपसे पूछा गया है कि कौन से महाद्वीप में है सहारा रेगिस्तान, तो ये है अफ्रीका में। ठीक है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य से पृथ्वी तक पहुंचने में प्रकाश कितना लंबा समय लेता है, यानी कि जो सन से प्रकाश की किरणें हैं वो धरती पे कितने समय में पहुंचती हैं पूछ रहा है। ठीक है, तो वो पहुंचती है लगभग आठ मिनट में। ठीक है, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोफेसर अमर्त्य सेन को उनके डैश क्षेत्र में योगदान हेतु नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो किस क्षेत्र में इनको ये पुरस्कार दिया गया पूछा जा रहा है, तो ये दिया गया था कल्याणकारी अर्थशास्त्र के क्षेत्र में। ठीक है, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, शब्द दो आपका अर्थ है। देखिए दो आपका मीनिंग क्या होता है, इसका मीनिंग होता है दो नदियों के मध्य की जमीन। ठीक है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में मौद्रिक नीति तैयार करता है। देखिए आपसे क्या पूछा जा रहा है, मॉनेटरी पॉलिसी को कौन तैयार करता है भारत में, तो इसे तैयार करती है आरबीआई। ठीक है, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर टेन है, मध्याह्न भोजन योजना निम्नलिखित में किससे संबंधित नहीं है पूछा गया। ठीक है, जो मिड डे मील स्कीम है वो किससे रिलेटेड नहीं है इनमें से पूछा जा रहा है, तो इसका राइट आंसर है राइट टू फूड, यानी कि भोजन के अधिकार से संबंधित ये नहीं है। अगला क्वेश्चन है, नाभिकीय ऊर्जा एक खनिज आधारित ऊर्जा स्रोत है, यह प्राप्त की जाती है, तो ये यूरेनियम से प्राप्त की जाती है। ठीक है, ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्य नमक का रासायनिक नाम है। देखिए कॉमन सॉल्ट का आपको केमिकल नेम बताना है, तो इसका केमिकल नेम होता है सोडियम क्लोराइड, NaCl बोलते हैं इसे। ठीक है, फॉर्मूला होता है NaCl। Next question है, देखिए एक रुपए के नोट में हस्ताक्षर होते हैं। देखिए जो एक रुपए का नोट होता है उसमें किसके सिग्नेचर होते हैं पूछ रहा है, तो इसमें सिग्नेचर होते हैं वित्त मंत्रालय के सचिव के। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, जब रात और दिन की अवधि बराबर होती है तो सूर्य की किरणें पड़ती हैं। देखिए आपसे क्या कहा जा रहा है, रात और दिन जब क्या होंगे, दोनों ही बराबर होंगे तो सूरज की किरणें कहाँ पड़ेंगी? तो ये पड़ती हैं भूमध्य रेखा पर, ठीक है, इक्वेटर पर पड़ती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यसभा के पदेन अध्यक्ष कौन होते हैं? देखिए आपसे क्या पूछा गया, पदेन अध्यक्ष कौन होते हैं? तो ये होते हैं वाइस प्रेसिडेंट, ठीक है, उपराष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश वर्ष किसका माप है? देखिए प्रकाश वर्ष किसका माप है पूछा जा रहा है, तो ये है दूरी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए पानीपत का द्वितीय युद्ध इनके बीच लड़ा गया, तो ये लड़ा गया था अकबर और हेमू के बीच, ठीक है, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, देखिए महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? देखिए महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु पूछ रहा है, तो ये थे गोपाल कृष्ण गोखले, ठीक है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौटिल्य का अर्थशास्त्र किस पहलू से संबंधित है? देखिए जो कौटिल्य की पुस्तक है अर्थशास्त्र, वो किस चीज से रिलेटेड है पूछ रहा है, तो ये है राजनीति से रिलेटेड, ठीक है, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय थे। देखिए पहले भारतीय बताने हैं जिनको नोबेल पुरस्कार मिला, तो इसका राइट आंसर है रविन्द्रनाथ टैगोर, ठीक है, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए हिमालय बचाओ देश बचाओ नारा दिया गया, किसके द्वारा दिया गया था ये नारा पूछा जा रहा है, तो ये नारा दिया गया था सुंदरलाल बहुगुणा द्वारा, ठीक है, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, दांडी मार्च से निम्नलिखित में कौन सा आंदोलन प्रारंभ हुआ? तो ये आंदोलन था सविनय अवज्ञा आंदोलन, ठीक है, ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान में हमारे देश के किस नाम नामों का उल्लेख किया गया है? देखिए संविधान में हमारे देश के इंडिया तथा भारत नाम का उल्लेख किया गया है, ठीक है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन हार्डवेयर नहीं है? देखिए हार्डवेयर नहीं है पूछ रहा है इनमें से, तो इसका राइट आंसर है जावा। जावा क्या है? एक लैंग्वेज है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, पृथ्वी के निकटतम दूरी पर स्थित ग्रह है। देखिए आपसे पृथ्वी के पूछा गया, अर्थ के पूछ रहा है, ठीक है, आपको सोलर सिस्टम पता होना चाहिए। अर्थ के नियरेस्ट विनस है, ठीक है, आपको ये याद रखना है, विनस है। और अगर सन के नियरेस्ट पूछा जाएगा तब आप मर्क्यूरी लिखेंगे, ऑप्शन सी तब होगा। यहाँ पे इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर है पृथ्वी के निकटतम दूरी पर स्थित ग्रह, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए शुक्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर की भाषा रैम को समझा जाता है। देखिए रैम क्या है पूछा जा रहा है, तो रैम है रैंडम एक्सेस मेमोरी, ठीक है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, ब्रह्म समाज के संस्थापक हैं, तो इसके संस्थापक कौन है? राजा राम मोहन राय, ठीक है, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, कौन सी लकड़ी से क्रिकेट का बल्ला बनाया जाता है? देखिए जो क्रिकेट का बैट होता है वो कौन सी लकड़ी से बनता है पूछ रहा है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी विलो, विलो की लकड़ी से बनता है ये। अगला क्वेश्चन है, माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है? तो इसकी ऊंचाई है आठ हजार आठ सौ अड़तालीस मीटर, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी की माता का नाम क्या था? देखिए महात्मा गांधी जी की माता का नाम पूछ रहा है, तो इसका राइट आंसर है पुतली बाई, ठीक है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, राष्ट्रपति द्वारा कितने सदस्य राज्यसभा में मनोनीत किए जाते हैं? देखिए राज्यसभा में पूछ रहा है, राष्ट्रपति केवल बारह सदस्यों को मनोनीत करते हैं। और अगर आपसे पूछा जाएगा लोकसभा, तो लोकसभा में सिर्फ ये दो सदस्यों को मनोनीत करते हैं। अगला क्वेश्चन है, देखिए लोकसभा के वर्तमान स्पीकर पूछ रहा है, तो वर्तमान स्पीकर है ओम बिरला, ठीक है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में पहला लोकपाल किसे नियुक्त किया गया? देखिए भारत का पहला लोकपाल पूछा जा रहा है, तो इसका राइट आंसर है पिनाकी चंद्र घोष, ठीक है, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, देखिए निम्नलिखित में किस जिले में देवी धुरा का मेला आयोजित होता है? देखिए देवी धुरा का मेला पूछ रहा है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी चंपावत में ये मेला आयोजित होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, उत्तराखंड के राज्यपाल हैं। देखिए उत्तराखंड के गवर्नर कौन है पूछ रहा है, तो इसका right answer option B Gurmeet Singh. Question number thirty six है, उत्तराखंड हाईकोर्ट स्थापित हुआ। देखिए उत्तराखंड हाईकोर्ट पूछा जा रहा है, तो ये स्थापित हुआ था नौ नवंबर दो हजार को, ठीक है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड भारत का राज्य है। देखिए उत्तराखंड भारत का छब्बीसवां राज्य है, ठीक है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, निम्नलिखित में किस स्थान पर महात्मा गांधी द्वारा, देखिए यहाँ पर अनासबती लिख दिया, ये अनासक्ति योग टीका है, ठीक है, अनासक्ति है यहाँ पे, ये आप याद रखिएगा, अनासक्ति योग टीका कहाँ लिखा गया है पूछेगा, तो ये लिखी गई है कौसानी में, ठीक है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, निम्नलिखित में कौन सी एक अनुसूचित जनजाति नहीं है? देखिए शेड्यूल्ड ट्राइब नहीं है पूछा जा रहा है, कौन सी नहीं है? थारू, राजी, बोक्सा, सहरिया, तो इसका right answer option D Sahariya. Question number forty है, उत्तराखंड राज्य का राज्य पक्षी है। देखिए राज्य पक्षी पूछा जा रहा है, उत्तराखंड का है मोनाल। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है, निम्नलिखित में कौन सा उत्तराखंड राज्य का उच्चतम शिखर है, यानी कि हाईएस्ट पीक बताना है उत्तराखंड का कौन सा है, तो नंदा देवी सबसे ऊंची पर्वत चोटी है उत्तराखंड की। अगला क्वेश्चन है, देखिए निम्नलिखित में कौन सी नदी उत्तराखंड की सबसे लंबी नदी है? सबसे लंबी नदी उत्तराखंड की पूछ रहा है, तो यह है काली नदी, ठीक है, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री देखिए रीजनिंग से रिलेटेड है, इसमें दिया गया है राम श्याम से लंबा है। देखिए राम श्याम से लंबा है, रहीम जो है वो राम से भी लंबा है, ठीक है, करीम शौकत से लंबा है किंतु श्याम से छोटा है, करीम जो है श्याम से छोटा है कह रहा है, लेकिन शौकत से लंबा है, ठीक है। तो आपसे पूछ रहा है सबसे लंबा कौन है? देखिए सबसे लंबा पूछा जा रहा है, तो सबसे लंबा है इसमें रहीम, ठीक है, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है, देखिए ब्लड रिलेशन से रिलेटेड, रीता कहती है कि सुधीर जो सुमित का पिता है मेरे ससुर रंजीत के एकमात्र पुत्र हैं, तो सुमित रंजीत से कैसे संबंधित है? तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, इनको जनरेशन में डिवाइड करना है। सबसे पहले यहाँ पर आएगा पुत्र, ठीक है, फिर उसके बाद पिता, फिर ससुर, ठीक है। तो आपको क्या करना है, देखिए सुधीर जो सुमित का पिता है, तो सुमित यहाँ पे होगा, ठीक है, सुधीर यहाँ पे होगा, ठीक है, अब वो बोल रही है कि मेरे ससुर रंजीत के एकमात्र पुत्र हैं। देखिए मेरे ससुर रंजीत के एकमात्र पुत्र बोल रहे हैं, तो रीता मतलब यहाँ पे होगी, इसकी वाइफ होगी, इसके ससुर होंगे कौन, रंजीत। ठीक है, यहाँ पर कौन होंगे, रंजीत। तो सुमित रंजीत से कैसे संबंधित है? तो देखिए ये थर्ड जनरेशन में है, तो ये दादा और पोते का रिश्ता होगा इनके बीच। ठीक है, तो आपसे पूछा जा रहा है सुमित रंजीत से कैसे संबंधित है, तो इसका राइट आंसर होगा क्या होगा, पोता होगा इनका। ठीक है, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 45 है, निम्न में कौन सा शब्द बाकी शब्दों से अलग है? देखिए आपको बताना है इनमें से डिफरेंट कौन सा है। पत्रिका, समाचार पत्र, पुस्तकालय, पुस्तक। तो देखिए पुस्तकालय इनमें अलग होगा क्योंकि पुस्तकालय में सारी ही चीज़ें मिल जाती हैं, तो ये क्या होगा, डिफरेंट होगा। क्वेश्चन नंबर 46 है, देखिए सैनिक का सेना से उसी प्रकार का संबंध है जैसे शिष्य का है। देखिए आपको बताना है शिष्य का संबंध किससे है। देखिए सैनिक क्या होता है, सेना का हिस्सा होता है। ठीक है, वैसे ही आपको बताना है शिष्य किसका हिस्सा होगा, कक्षा का हिस्सा होगा। ठीक है, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 47 है, निम्नलिखित में कौन सा एक से तीन विकल्पों से भिन्न है? देखिए एक आपको बताना है कि इनमें से अलग है, कौन सा होगा वो, जनवरी, फरवरी, जुलाई, दिसंबर। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी फरवरी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ब्लड रिलेशन से ही रिलेटेड है। एक व्यक्ति का चित्र दिखाते हुए एक महिला ने अपनी मित्र से कहा, इसकी माँ मेरी माँ की अकेली पुत्री है, महिला का उस व्यक्ति के साथ रिश्ता है। देखिए एक महिला क्या कर रही है, अपने मित्र से कहती है, सपोज यहाँ पर कौन है, महिला है, ठीक है, यह अपने किसी मित्र से कहती है कि इसकी माँ, ठीक है, यहाँ पे सपोज कौन है, कोई व्यक्ति है, इसकी माँ मेरी माँ की, देखिए इसकी माँ यहाँ पे होगी, ठीक है, ये खुद महिला है यहाँ पे, ठीक है, इनकी ओर इशारा करते हुए बोलती है कि इसकी माँ मेरी माँ की अकेली पुत्री, देखिए अकेली पुत्री महिला क्या होगी, स्वयं होगी। महिला का उस व्यक्ति से क्या रिश्ता है, तो महिला का इस व्यक्ति से किस चीज़ का रिश्ता होगा, माँ और बेटे का होगा। ठीक है, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, यदि पी I L O T का गुप्त अर्थ M F I L Q है तो ट्रेन का गुप्त अर्थ क्या होगा? तो देखिए आपको स्किप करना है, दो दो अल्फ़ाबेट आपको बैक आना है। पी से आप दो बैक आएंगे तो आपको एम मिलेगा, आई से दो बैक आएंगे तो आपको एफ मिलेगा। ठीक है, तो ऐसे ही जब आप इस वाले वर्ड में करेंगे तो आपको इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर मिलेगा, देखिए Q O X F X. ठीक है, ऑप्शन ए वाला इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 50 है, देखिए स्कूल की परीक्षाओं में देवेश के अंक धीरज से कम आए लेकिन सूरज से अधिक आए हैं। देखिए आपसे क्या कह रहा है, देवेश के अंक, ठीक है, देवेश सपोज कोई बच्चा है, ठीक है, ये देवेश है, इसके अंक धीरज से कम है, किससे कम है, धीरज से।
लेकिन सूरज से ज़्यादा है तो सूरज के और कम होंगे इसका मतलब, ठीक है। किंतु करण के भी देवेश से अधिक अंक आए, देखिए देवेश से अधिक अंक आए कह रहा करण के, ठीक है। तो आपसे कह रहा है न्यूनतम प्राप्तांक किसे मिले, मतलब सबसे कम अंक किसे मिले, तो ये मिले हैं सूरज को, ठीक है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स ये तो थे LLB entrance exam 2022 के रिगार्डिंग 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आप सभी के साथ मैंने शेयर किए। इससे आगे की सीरीज के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। Thanks for watching.